जैसियरम दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं, आयोध्या की रामजळ भूमी की जितने भी सारी दुकान है सब भगवामे और सब राम में सञा दिया गया है दुकान। आप लोग देख रहे हैं, यही है वो दसरत महल जहाँ पर, दसरत जी का एक एतियासिक छेतर है. अभी हम लोग दसरत महल में प्रवेश कर चुके हमारे साथ ये विजुन दिया और ये गौतम जी भी है जैसियाराम गौतम जी तो ये बहुत ही अथियासिक और फ्राचिन महल है था जाता है कि यहीं दसरत जी का महल भी था हमारे पीछे ये दसरत महल है कि अंदर किस तरह का वो प्राचिन महल है जहां पर राजा दसरत कधी राज क्या करते थे आज उसका भावनास्यस यहां स्तापित है आए अंदर कि यह आप लोग को दसरत महल दीख रहा है यहीं दसरत जी का राज महल था और आईए देखते हैं इसके अंदर की नजारा क्या है यहीं भावनास्यस पर पुरा निर्मान किया गया है दसरत महल आप लोग देख रहे हैं यह अपने बहुत ही प्राचिन है और राम लला का यहां भी एक प्रतिमास्तापित है यहां राम लला साथ में अपने पूरे पड़िवार के साथ दसरत जी भी जितने भी अपने सब बढ़ी बार यहां भी राजे हैं आप लोग देख रहे हैं जैसे राम। अब लोग देख रहे हैं यहीं थे दसरत महल के बाद आप आनों के महल आ चुके हैं यही है वह कराना का महल है कहा जाता है कि यह भवन माता सीता को भगवान राम से विवा के बाद माता के कई ने उपहार में दिया था जैसी अरा है कि अर्व दोस्तों हमारे पिछे एक अनक महल है और इसमें हम लोग प्रवेस्ट करेंगे आये चलते देखें कि आना जा रहा है इसके अंदर जैस कि अधिर आप देख रहे हमारे पिछे एक अनक भूमन है और बहुत ही खुबसूरत ये भवन है कहा जाता है कि अधिया में एक मात यही भवन है जिसे देखने के लिए सबी लोग अलाहित रहते हैं अयोध्या स्रीराम जन भूमी पर इस्तिफिय अकनक महल अपने आप में एक बहुत खुबसूरत एद्यासिक महल है यहां पर प्रभू स्रीराम जी का चरनपादु का जाता है यहीं रखी गए थी भारत जी की जोरा जो लाए गया था बहुत ही यह भावना अपने आप में एक अलग ही उमंग ला देती है सजादो घर को गुलसन था और हमारे साथ यह सभी बहुत जाने ना तुबसूरत बहुत अज़ूरत अब समझ सकते हैं यह सबसे ज्यादा देविदेवता हैं हमारे हिंदुस्तान आप लोग भी आयोदिया है जरूर कनक वह वना आए राम शिता की जोरी इनकी साधी अगर नहीं नहीं होती है उनको आसिरवात की रूप में दिया जाता है आप शिता राम की जोरी लग रहे हो उनकी प्रारूप को समझ सकते हैं कि हम लोग कितना खुस है जजैस्री राम कोसल्या जब बोलन जाई ठुमक ठुमक प्रभु चले ही पर आई बालक रूप राम करे द्याना काया उसकी मुनिक पानिदाना जजैस्या राम और यहां स्री कन के स्वर महादेब जी भी है आप लोग देख रहे हैं कहा जाता है यही वो कंद मुल है जिसे स्री राम चंदर ने चोदो वर्स बनमास में खाया था लोग जब भी अयुद्या है यहां पर तुलसी मला जरूर ले तुलसी मला यहां की प्रमुक मलाओं में से एक है जैसी अराम वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सस्क्राइब सेयर जरूर करें